नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल Kaushalya's Desi Kitchen में हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ऐसे समोसे जो आप कभी रेस्टोरेंट में भी खाए नहीं होंगे, वो बिल्कुल हम घर पे बनाएंगे। कभी हम जाने के सोचते हैं रेस्टोरेंट में, आप सोचते हैं कि वहाँ लहसुन प्याज होगा, तो उससे भी बेहतर हम बनाएंगे घर में समोसे, वो भी पनीर वाली। इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाएंगे। इसके लिए चाहिए हमें सबसे पहले मैदा 200 ग्राम और आलू हाफ किलो। आलू को हमने छील लिया है, छील कर इसे हम मसल लेंगे। तो चलिए इसको मसल लेते हैं अच्छे से। एकदम सॉफ्ट तरीके से हमने आलू को बॉईल किया हुआ है। और इसके बाद हम लेंगे पनीर 150 ग्राम। पनीर को हमने कट कर लिया छोटे छोटे पीसेस में। और इसके बाद हम ले लेंगे मसाले। धनिया पत्ता 1 कप कटा हुआ, 2 चम्मच अदरक कूटा हुआ, 1 चम्मच हरी मिर्च कटा हुआ, 2 चम्मच जीरा गोलकी, इसे कूट लेंगे। मूंगफली 1 कप, ज्वाइन मंगरेल 1 चम्मच। इसके बाद हम मूंगफली को भून लेंगे लो फ्लेम पर एकदम करारा होने तक। तो देखिए इसको हमने भून लिया है और इसको ठंडा करके इसका हमें छिलका को हटा लेना है। तो चलिए पहले हम डाल देते हैं मैदा और इसके बाद हम डाल देंगे 1 बड़े चम्मच सूजी और स्वाद अनुसार नमक, ज्वाइन मंगरेला 1 चम्मच। और इसके बाद हमने घी पहले से गर्म करके ठंडा कर लिया है, वो हम इसमें डालेंगे। आप इसमें रिफाइन भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने नमक कौन सी डाला था, वो हमने सेला नमक डाला था। और ये देखिए एक डो बनने तक हमें डालना है इसमें रिफाइन या घी। तो इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है मसल मसल कर, तभी हमारा समोसा एकदम करारा और क्रिस्पी बनेगा। एकदम पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालकर इसे टाइट आटा को गूंदना है। और इसको गूंदने के बाद हम आधे घंटे, 1 घंटे, आप 2 घंटे भी इसे रख सकते हैं। इसे रेस्ट होने के लिए रख देंगे। तो चलिए आधे घंटे के लिए इसे रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं, प्लास्टिक से कवर कर देते हैं। तब तक हम मसाले बना लेंगे। तो यहाँ पर हम तेल डाल देंगे सरसों का, आप घी बटर कुछ भी डाल सकते हैं। और पहले हम पनीर को फ्राई कर लेंगे, तभी हमारा समोसे में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। ऐसे समोसे आपने कभी खाए भी नहीं होंगे जितना टेस्टी हम घर में बना सकते हैं। ये कोई भी व्रत में आप ये समोसा बनाकर खा सकते हैं। सावन का महीना हो, नवरातन हो, कोई भी हो, कभी भी हो, तो इसे आप बनाकर खा सकते हैं। बिना त्यौहार को भी इसे बनाकर खा सकते हैं। यहाँ पर पाँच फोड़न हमने डाल दिया है और इसको चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और अदरक कूटा हुआ और डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है अदरक और मिर्च को। अब इसी में हम डाल देंगे वो आलू। आलू को हमने पहले ही मसल लिया था और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमने आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसी में हम डाल देंगे मूँगफली। और ये देखिए हमने गोलकी और जीरा कूट कर रखा था और साथ में उसके भी हमने डाल दिया है मूँगफली के साथ, और इसे अच्छे से मिला लेंगे। और इसके बाद हम हल्दी भी डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे कि हल्दी अच्छे से पक जाए। और इसके बाद हम डाल देंगे लाल मिर्च, आपको जितना तीखा पसंद है। और यहाँ पर पनीर मसाला भी हमने डाल दिया है समोसे में, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा आपको। तो इसको हम सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से इसे मिला लेना है, सारे मसाले एकदम सॉफ्ट हो जाए, बहुत ही टेस्टी ये बनता है और बनाना भी बहुत आसान है। और ये देखिए हमने सेला नमक इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर को और आलू के जो हमने मसाले इसमें रेडी किए हुए हैं, पनीर के साथ अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। और इसके बाद से हम हरी धनिया जो है हमने काट कर रखा था उसे भी डालकर अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, चूल्हा को बंद कर देंगे। ये देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए आटा का तरफ चलते हैं। ये देखिए आटा हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, देखते हैं कि ये सॉफ्ट इतना हो चुका है। तो चलिए इसका अब लोई हम बनाते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे रेसिपी को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाएगा। और इसी तरह से हमें आप सपोर्ट करते रहिए। तो चलिए इसको हम चाकू से पीसेस कर लेते हैं। इसको हमें बड़ा बड़ा लोई थोड़ा बनाना है। तो देखिए इस तरह से हम लोई को काट लेंगे और काट कर हम बेलेंगे। तो चलिए यहाँ पर हमने चार लोई बनाया है तो हमारे आठ समोसे हो जाएंगे। तो ये देखिए इसको हम अच्छे से लोई बना लेंगे। टाइट रहना चाहिए समोसे वाला आटा, क्योंकि तभी हमारा करारा बनेगा एकदम क्रिस्पी। तो दोस्तों अगर आपने हमारा कौन वाला समोसा बनाने का रेसिपी नहीं देखा है तो आई बटन पर उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां जाकर देख सकते हैं, वो भी बिना लहसुन प्याज का है। तो चलिए इसको बेल लेते हैं अच्छे से। ये देखिए थोड़ा तो टाइट ही होता है मैदा बेलने में, तो कोई बात नहीं है, इसे हम बेल लेंगे आराम आराम से। बड़ा रोटी जैसा बेलना है और इसको हम दो पीसेस में काटेंगे। तो ये देखिए सारे रोटी को हमने बेल लिया है एक बार में। ये देखिए आप देख सकते हैं। अब हम एक एक करके काटेंगे और बेलते जाएंगे। आप चाहे तो सारे काट के रख लें। तो ये देखिए दो पीसेस में हमने काट लिया है और नीचे के तरफ हमने पानी लगा दिया है। अब हमें इसे मोड़ना किस तरह से, ये देखिए नीचे की तरफ भी हमें अच्छे से मोड़ लेना है और ऊपर की तरफ भी। अब इसमें हम मसाले डालेंगे जो हमने समोसे के लिए बना कर रखे हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम कर लेंगे, अच्छे से फैला लेंगे। ये मुड़ रहा था, अब इसमें हम डाल देंगे मसाले। मसाले हमें अच्छे से भर लेना है समोसे में, तभी हमारा समोसा जो है जब तक रहेगा समोसे में आलू तभी तक अच्छा लगता है। तो समोसे में तो आलू पूरा डालना बनता है। साइड साइड में पानी लगा देंगे अच्छे से। और ये देखिए अब इसको हम अच्छे से इसे चिपकाएंगे। आपको एक और बनाकर दिखाते हैं। साइड में पानी लगाना है और मोड़ना किस तरह से ये आपको बताते हैं। बस इस तरह से, कोई झंझट नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, इसी तरह से बिल्कुल मोड़ना है। ये देखिए जैसे हम आइसक्रीम वाला कोन खाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से मोड़ना है। और ये देखिए इसमें हम डाल देंगे मसाले। मसाले को अच्छे से भरना है।
ये देखिए बहुत ही अच्छे से, और बहुत ऊपर तक नहीं भरना है, थोड़ा सा खाली छोड़ेंगे तब हम इसे अच्छे से पैक कर पाएंगे। साइड साइड में पानी लगा देंगे। पानी लगाकर अच्छे से मोड़ना है समोसे को, नीचे तरफ भी ऊपर तरफ भी, कि ये तेल में खुले नहीं बिल्कुल। नहीं तो अगर आप अच्छे से नहीं मोड़ेंगे जब तलने जाएंगे तो ये खुल जाएगा। तो हम अच्छे से इसे हमें चिपकाना है बढ़िया से पानी लगाकर, तभी समोसे जो है हमारा अच्छा बनेगा। चारों साइड से हमें अच्छे से पैक करना है। समोसा हमारा बनकर सारे इसी तरह बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए साइड में इसे पानी लगा देना है और समोसे को इसी तरह से बिल्कुल मोड़ना है। एक बार और आपको हम बताते हैं कि किस तरह से मोड़ना है। बहुत ही बनाना आसान है घर में समोसा। ये देखिए आपको इसको मोड़ना है पानी लगाकर, ऑयल बिल्कुल नहीं लगाकर मोड़ना है। तो ये देखिए मसाले हम इसी तरह से डालेंगे और ऊपर में हम थोड़ा खाली छोड़ेंगे, तभी हम अच्छे से इसे पैक कर पाएंगे। तो साइड साइड से पानी लगा देना है इस तरह से। पानी से ये अच्छे से चिपकता है और अच्छे से हमें इसे पैक करना है। उंगलियों से हमें अच्छे से चिपकाना है कि तेल में जाकर ये खुले नहीं। तो ये देखिए कैसे हमने इसे चिपका कर अच्छे से समोसे को रेडी कर लिया है। सारे बनाकर हम इसी तरह से रेडी करेंगे और इसके बाद हम एक बार तलेंगे। तो ये देखिए हमने सारे समोसे बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब हम इसे तलेंगे। तो तलने के लिए चलिए, इसके लिए हम रिफाइन या घी में कुछ भी आप जो पसंद हो इसमें तल सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने रिफाइन को रख दिया है गर्म होने के लिए और ये तेल को पहले हमने गर्म करके रख लिया था और जब तेल ठंडा हो जाए तब इसमें समोसे डालना है। पहले हमें लो फ्लेम पर इसे पकाना है, उसके बाद हमें इसे हाई, जब ये बुलबुला पूरा फेंकने लगे और समोसा ऊपर आने लगे तब इसे हमें हाई मीडियम पर तलना है। पूरा तेल आप गर्म करके डालेंगे समोसे तो ये रोटी जैसा फूलने लगेगा, परफेक्ट नहीं बनेगा। तो समोसे अच्छे से तलना है, तो तेल जब तनी ठंडा रहे तभी आपको समोसे को डालना है और उसके बाद जब ऊपर आने लगे तो हाई मीडियम पर इसे तलना है। ये देखिए आपको जितना उसमें अट जाए कढ़ाई में उतना आपको डालना है। तो समोसे यहाँ पर हमने बड़ा बड़ा बनाया है, इसलिए हमने चार पीस ही डाला है और ये एकदम क्रिस्पी और करारा हमारा समोसा बनकर रेडी है। चलिए इसे निकालते हैं और इसको हम चटनी के साथ फटाफट परोसेंगे और टमाटर सॉस के साथ। तो चलिए इसको निकाल कर रख लेते हैं और जो बाकी है उसको भी हम इसी तरह से तल लेते हैं। चलिए फटाफट से इसे निकालते हैं। यहाँ पर इमली लिया है, अदरक लिया है, हरी मिर्च लिया है, धनिया और पुदीना। इसका हम चटनी बनाएंगे एकदम चटपटा सा। चलिए चटनी तो पीस लिया हमने, नमक डाल देंगे और डालकर इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसमें लहसुन प्याज बिल्कुल नहीं डला है, तभी ये टेस्टी भी हमारा बनेगा चटनी बिना लहसुन प्याज के। समोसा हमने सारे तल लिए हैं, आप देख सकते हैं कि एकदम करारा और क्रिस्पी और कलर भी बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए परोसते हैं। ये देखिए घर में आप कभी भी जब भी आपका मन चाहे, आपके घर में त्यौहार हो या नहीं भी हो, लहसुन प्याज आप खाते हैं तो आप इसमें लहसुन डाल सकते हैं। और ये देखिए हमने सॉस और हमने धनिया पुदीना का चटनी के साथ इसे परोसा है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो हमारे रेसिपी को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हमारे समोसे बनाने की रेसिपी आपको कैसी लगी। सबके कमेंट में पढ़ती हूँ और फिर से मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ।